अब मेरे से मरने सलाह और मेरे पास रास्ता नहीं बचेगा साहब अगर ये रास्ता नहीं खुलेगा तो। उन्होंने बोला मरना ही है तो फिर मर ही ले पहले। कानूगा जी ने कानूगा जी बोलता है मैं पहली बार देख रहा हूँ जो यहाँ को अतिक्रमण हटावो, कुछ खर्च करेगा जना की होगो ना तो यहाँ पुलिस जाब्ता आ रहे और न एडे महाराज की हो रही हो, दस पाँच हज़ार रुपये खर्च करें साफ कर दूंगा। इस कानून को अगर ये गुमराह नहीं करता, तहसीलदार जिस हिसाब से चल रहा था तो मेरा ये रास्ता अट्ठाईस तारीख को खुल रहा था, तीस तारीख भी नहीं हो पा रही थी, जनवरी से पहले मेरा रास्ता खुल रहा था।
कानून को, को ऐसा क्या हुआ कि जो वो गुमराह कर दिया उच्च अधिकारियों को?
उसकी उसकी लत ही ऐसी है, तो रिश्वतखोर सरेआम दिख रहा है, तो भाषा में पैसा पैसा भी दिखता है उसकी भाषा में, तो बात करके देख लो उससे। तुम वो मेरे जैसे कितने किसान रो रहे होंगे इसको तो, ऐसे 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 अधिकारी को तो। और ज़मीन बचेगी कैसे मेरे से, दूंगा कहाँ से ये कर्जा मैं? ये तीन साढ़े तीन सवा तीन लाख रुपए से ऊपर बता बता रहे हैं, वो कहाँ से दूंगा मैं?
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं bintu कुमार और मैं इस समय ग्राम पंचायत नारायणपुर के राजस्व ग्राम मोरडी में मोरडी की ढाणी में खड़ा हुआ हूं इस समय। और आप यहां देख सकते हैं, मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये जो आज एक किसान है उसकी व्यथा मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, जहाँ प्रशासन की लापरवाही की वजह से लगभग ढाई से तीन लाख रुपए का उस किसान का नुकसान हो गया है। जिस तरीके से प्रशासन की जो लापरवाही सामने आई है उसको लेकर किसान आत्महत्या करने को तैयार है। आखिरकार क्या है पूरा मामला, मैं ये आपको पूरा समझाने की कोशिश करूंगा और उस किसान से भी मैं बात करने की कोशिश करूंगा। मामला है मोरडी की ढाणी का राजस्व ग्राम, जहां मोरडी की ढाणी में हम मौजूद हैं। और आप देख रहे हैं ये जो प्याज है इस समय, ये प्याज जो कि लाल सोने के नाम से अलवर की प्याज जानी जाती है, लेकिन इस बार जो प्याज आप देख रहे हैं वो काफ़ी अच्छी प्याज हुई थी, लेकिन प्रशासन की कहीं ना कहीं लापरवाही किसान को यहाँ पर हताश नज़र करती आ रही है। मामला ये है कि किसान ने जैसे ही प्याज बाई बुआई की और बुआई के बाद में जैसे इसकी कटाई के टाइम I, कटाई के समय किसान को रास्ता नहीं मिला और रास्ता नहीं मिलने की वजह से ये प्याज जो कि दो बार बरसात होने से सड़ चुकी है। लगभग ढाई से तीन लाख रुपए का किसान का नुकसान बताया जा रहा है। प्रशासन की जो फेलगी नज़र जो यहाँ आई है वो आखिरकार क्या है, वो यही है कि रिकॉर्ड में, राजस्व रिकॉर्ड में प्रशासन के द्वारा रास्ता कटा हुआ है। लगभग पचपन फीट का रास्ता, जिस तरीके से काश्तकार की हमारी बात हुई है वो बता रहे हैं कि पचपन फीट का रास्ता रिकॉर्ड में कटा हुआ है, लेकिन प्रशासन उसको खुलवाने में असक्षम रहा है। इस वजह से वाहन खेतों में यहाँ आ नहीं सकते और खेतों में नहीं आने की वजह से किसान को भारी नुकसान हुआ है। ये आप देख सकते हैं, ये जो प्याज इस समय है पूर्ण रूप से भीग चुकी है। दो बार बरसात होने से ये प्याज भीगी थी और भीगने से ये प्याज अंदर से सड़ चुकी है। और हम वो जो किसान हैं उनका नाम है धान सिंह, उन धान सिंह जी से भी हम बात कराने की कोशिश करेंगे। आखिरकार जो मामला है वो क्या है, किस तरीके से प्रशासन यहाँ पर लीपापोती के चक्कर में लगा हुआ है, शिकायत की थी रास्ता खुलवाने के लिए, क्या है पूरा मामला एक बार बताएं जरूर।
मैं पहले सरपंच जी के पास गया और सरपंच से बोला कि यार ये रिकॉर्ड में रास्ता होगा के बावजूद मेरी प्याज खेत में पड़ी है और मैं कि मैं कटाई कब से शुरू करवा दूँ। बोले तू सोलह तारीख से करा ली, सोलह तारीख ने ग्राम को क्या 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 बोलते हैं उस प्रशासन गांव के संग है, तो 16 तारीख के कैंप में यहाँ पे रहेंगे तहसीलदार साहब, कानूनगो जी और क्या कहते हैं वो एस डी एम भी साहब भी रहेंगे, तो तुम उन्हें एक अप्लाई कर दे, ये रास्ता मैं तो अपन निकाल देंगे इन्हें जो भी कीमत है जिन ये थोड़ा सा मलबो से जेसीबी निकल जाएगी, ट्रैक्टर निकल जाएगा, ठीक। मैंने 16 तारीख को कैंप में तहसीलदार साहब के सामने अपनी एक अप्लाई लगा दी कि साहब ये मेरा एक एप्लीकेशन चाहिए, 1714 नंबर ये रास्ता को बता रहे जी, पटवारी जी पूछे जब नक्शा में देखा जब तो, और मेरो खेत उंडे 1668 को खेत उंडे मेरे जी मेरी प्याज पड़ी है, तो मैं साहब ये मैं ये रास्ता ही थोड़ी सी गौर कर दो, नहीं तो मेरी तो बहुत बुरी हालत हो जाएगी साहब, मैं मैंने टाबरा की फीस दे सक रहे हो और नहीं मैं बैंक को लोन दे पा रही हूँ, मेरे की अब मेरे से मरने सलाह और मेरे पास रास्ता नहीं बचेगा साहब अगर ये रास्ता नहीं खुलेगा तो। उन्होंने बोला मरना ही है तो फिर मर ही ले पहले, काम तो काम के तरीके से होगा साहब, कितना टाइम लग जाएगा, 2 4 5 दिन में जल्दी हो जाएगा तेरा काम, फिर तो कोई कुछ ना बिगड़ रहे हो साहब। मैंने 16 तारीख को प्याज कटना शुरू कर दिया। अब ये आज ये प्याज मेरी कम से कम 1.5 महीने कटी हुई होगी। अब इस प्याज को कोई भी व्यापारी एक किसके पास जाऊँ अपना दुखड़ा रोने के लिए, तहसीलदार जी के पास दोबारा गया तो उन्होंने बोला अभी अब की बार ये 27 तारीख से पहले पहले निकल जाएगा, अभी तो कैंप चल रहे हैं। मैं ठीक है, 27 तारीख को विजयपुरा कैंप में फिर चला गया, वहाँ जाके फिर उनका अप्लाई लगाई तहसीलदार जी के साहब मेरा वो रास्ता कुछ करो साहब, मेरी प्याज कट रही है और ये बादल हो रहे साहब, बारिश आ जाएगी तो भीग जाएगी तो ख़त्म हो जाएगी। बोला नहीं नहीं जल्दी हो जाएगा। 28 तारीख को तहसीलदार साहब खुद आए यहाँ साइड पे, मौका देख के गए और पटवारी से बोला कि इसको जितना जल्दी हो ना उतना जल्दी खुलवाओ इस रास्ते को, मेरे को अतिक्रमण हटाओ देखना चाहता हूँ। मारो जी खुश है साहब, आप ऑफिसर तो बहुत अच्छे आए, वो जल्दी सुनाई कर ली अपनी। जैसे ही वो यहाँ से ले जाते हैं पटवारी जी बोले साहब 2 दिन का टाइम चाहिए, तो 2 दिन में तो कौन बिगड़ रहे हो। मैं पटवारी जार मिले साहब 2 दिन क्या लग रहा है, बोले पैमाइश करनी पड़ेगी, सीमा ज्ञान दिखाना पड़ेगा, तो 2 दिन में हो जाए चाहिए। बोला नहीं वो जरीब तो अब खींच नहीं सकती और मशीन मंगवाएंगे उस मशीन से करवाएंगे। ठीक है साहब मशीन से करवा लो। अब वो दूसरे दिन मैं बोला जी हाँ हो गयो काम रेडी है, हमारी तरफ से रिपोर्ट पूरी है, चलो तहसीलदार के पास। तहसीलदार जी के पास गया, मैं साहब ये बोला फिर पुलिस, बोला साहब उन्होंने पुलिस चाहे। तहसीलदार जी बोला 91 की कार्रवाई करनी पड़ेगी। कि बोला नहीं नहीं 91 की जरूरत नहीं है। मतलब ऑफिसर को उन्होंने अपना जो रास्ता दिखाया दिखाया वो सुनते रहे और वो बोलते रहे। ठीक है साहब कल जाब्ता दिला दो हमको तो कल ही निकल जाएंगे। 4 तारीख को जाब्ता मैंने लिख कर दे दिया पुलिस को कि 4 तारीख में पुलिस मिल जाएगी, लेट चले जाओ। सुबह गया साहब चलो, बोले साहब वो थानेदार जी नहीं कह रहे जाब्ता कौन है, कम से 3-4 सिपाही रह गया, तो दोबारा ले लो, दोबारा डेट दे दो साहब। दोबारा डेट दे दी, 8 तारीख की दे दी। 8 तारीख में बारिश आ गई, बहुत तगड़ी बारिश आई, जो ये प्याज भी खूब डूब ली ने अच्छी तरह और सारा खेत भर लिया ही। तहसीलदार जी के पास गया तो बोला अभी तो सूखने दे इसको, पानी भरा है खेतों में, सूखने दे इसको साहब, वो प्याज सूख जाएगी सारी। बोला अभी इसमें मैं क्या करूँ, मैं तो काम करने में कोई ढील छोड़ नहीं रहा। ठीक है साहब। फिर कानूगा जी के गया, ऊँटा साहब वापसी आ गया। ठीक है साहब, एक दिन लगेगा, एक दिन दो दिन लग जाएगा, चलो जी। कानूगा जी ने, कानूगा जी बोलता है मैं पहली बार देख रहा हूँ जो यहाँ को अतिक्रमण हटावो, कुछ खर्च करेगा जना की में होगा ना, तो यहाँ पुलिस जाब्ता आ रहे और नहीं हमारा स्कीम हो रही हो, 10-5 हज़ार रुपये खर्च करें मैं साफ कर दूंगा, नो टेंशन रो, थारी थारी सेवा कर दूंगा मैं, 10-5 हज़ार रुपये जो भी है ना मैं थारी सेवा कर दूंगा। आगे साहब दोबारा डेट ले लो, दोबारा तारीख ले ली साहब, 13 तारीख दे दी कि 13 तारीख को पुलिस जाब्ता कंप्लीट, ये लिखित मेरे पास ये लेटर भी है।
ये पुलिस जाब्ता के लिए उन्होंने आदेश दे दिया साहब। इसमें मैंने पटवारी के भी साइन का, वो का सरपंच के भी साइन करवा लिए और विकास अधिकारी की भी करवा ली और थाने में भी करवा ली और तहसीलदार जी की मोहर भी बाकायदा इसमें पुलिस जाब्ता दस जवान मिल गए, दो लेडीज पुलिस मिल गई साहब। बारह तारीख को, तेरह तारीख इन्होंने लिख के दिया, बारह तारीख को ही वो पटवारी जी कानूगा जी क्या बोल रहे हैं साहब बिना पुलिस हम नहीं जाएंगे वहाँ पे। ठीक है साहब, तेरह तारीख को मिल जाएगी तुमको पुलिस, तैयार हो जाना। तेरह तारीख को जब हम ऑफिस वहाँ पहुँचे तहसील में, उससे पहले कानून को पटवारी गाड़ी में भाग रहे, मस्जिद कट जा रहे, बोले तेरी साइड पे जा रहे हैं, जल्दी आ जाओ जी, मुझको पुलिस साहब तो, तो आ जाओ, आ रही पुलिस पुलिस सब। और फिर यहाँ साइड पे पहुंच कर एंड खेत में शेर का मुंडा मारूंडा फोन कर रहा है जी जी एंड तो जेसीबी कौन आई साहब आ रही थी जेसीबी। सरपंच ने बोला, सरपंच बोला मैं भेज रहा हूँ जेसीबी, सरपंच ने जेसीबी भेज दी, वो जेसीबी खड़ी रही वहाँ पे छः घंटे तक। पटवारी जी फिर फोन कर रहे हैं पुलिस नहीं पहुंची यहाँ पे। मैं बोला साहब ये पुलिस तो तारो काम चो, बिना पुलिस थे क्या आया जोंडे, ये हमारा काम थोड़ी है पुलिस लाना। तो साहब फिर तो उन्हें साहब तो काल नहीं करे था बिना पुलिस में जाऊंगा, क्यों आज बिना पुलिस क्या आया एंड पूरा तेरा रास्ता खोलने के लिए आए। तो मैं चलो ठीक तो साहब तेरा रास्ता खोल जाओ, मारो तो कैंप खोल जाए खोल जाओ। वो पट, पटवारी तो दोनों आगे इस जार बैठ गया और कानूगा जी बोले अरे वह के रही हो तेरो तेरी सेवा पानी के ढंग से। अरे मैं पटवारी जी वह कानूगा जी वह सेवा पानी तो कौन हो पारी, पर मैं चाय मंगवा दूँ, सारी चाय मंगवा दूँ एंड घर तो काफ़ी दूर पड़ी थी, लेकिन मैं चाय मंगवा दूँ थर्मस में। बोला ना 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 चाय तो हम पीते नहीं। तो साहब वह काम तो मेरा से कौन हो पा रही हो तो, क्योंकि वे तो मैं आया था वो बैंक को नोटिस आ बस दस हज़ार रुपये बैंक में दिया है मैं तो, अब मैं केड़ा से ला दूँ। मेरे साथ तो यह घटना घट रही थी साहब। अब मैं कहीं कहना रोऊँ, तहसीलदार जी ने तहसीलदार जी बोलते हैं मेरे पटवारी को गलत बोल दिया, अब मेरे से कुछ नहीं होगा, काम ही नहीं होगा मेरे से। अब पटवारी जी मेरे साहब तहसीलदार जी पटवारी जी ने इन्हें बुला तो ले जो मेरी हालत से।
यहाँ पर जो प्याज को जो नुकसान हुआ है, सबसे बड़ी जो लापरवाही है वो
सबसे ऐ कानून की वजह से। इस कानून को अगर ये गुमराह नहीं करता, तहसीलदार जिस हिसाब से चल रहा था तो मेरा ये रास्ता अट्ठाईस तारीख को खुल रहा था, तीस तारीख भी नहीं हो पा रही थी, जनवरी से पहले मेरा रास्ता खुल रहा था।
कानून को, को ऐसा क्या हुआ कि जो वो गुमराह कर दिया उच्च अधिकारियों को?
उसकी उसकी लत ही ऐसी है, तो रिश्वतखोर सरेआम दिख रहा है, वो तो भाषा में पैसा पैसा दिखता है उसकी भाषा में, तो बात करके देख लो उससे तुम। वो मेरे जैसे कितने किसान रो रहे होंगे इसको तो, ऐसे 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 अधिकारी को तो। ये तो इन पटवारी, नया पटवारी आया था, मैंने तो उसको ये बोल रहा था, मैं बोला यार आप तो नई सर्विस में आए हो भाई साहब, थे तो कम से कम गरीब को दुख सुनो यार। जो उन, उनके लिए क्या बोले साहब ये पटवारी नहीं धमकी दे रहे हो साहब, जो कि मैंने उनको ये बोल रहा था कि यार आपकी तो नई नई सर्विस लगी, कम से कम आपको तो याददाश्त होगा कि आप एक किसान के घर में से निकल के आए हो कि ये किसान किस तरह से गुजारा करता है अपना। आप तो सोचो यार ये तो पुराने हो गए, इनके तो पहले जब क्या हालत हो रही है इनकी, इनकी तो पुरानी लत है ये। लेकिन नहीं साहब, हमको तो गाली बक दी ये और ऊपर कर साहब अपना दुख रोए साथ में ये घटना हो साहब।
कहीं ना कहीं यहाँ पर प्रशासनिक अधिकारी हैं, कानून गो वगैरह, उनकी यहाँ लापरवाही बता रहे हैं। सबसे बड़ी बात है आखिरकार ये किसान अपना जो दुखड़ा है उसको सुनाए ये लोग। ऐसी स्थिति में है ये फ़िलहाल।
एक बात मैं और भी जानना चाहूँगा, कितने बीघा में आपने ये ज़मीन बोई है और कितनी प्याज थी?
ये 2 बीघा पक्की में प्याज बोई हुई है मेरी, ये 2 बीघा में। और ये प्रशासन की और देखो ना, बहुत समझदारी साहब, ये, ये कितना सुंदर काम कर रहे हैं। यही कानून की प्रेजेंटी में है ये। मेरा जिस खेत की गिरदावरी मैंने तहसीलदार जी से बोला कि सर मेरी गिरदावरी तो करवा दो मौके की, कि मेरे किस खेत में प्याज है किस में नहीं है। मैं किसी सरकार के पास जा रहा हूँ भी तो मेरा पता तो लगे कि मैं किस कितने कसरा नंबर में कितनी ज़मीन में बोआ रखा हूँ प्याज। तो उन्होंने बोला ऑनलाइन है, उसमें देख लो, ऑनलाइन मैंने कढ़ाई है तो सत्रह सोलह सौ अड़सठ में तो मेरा है प्याज, जिसमें आप खड़े हो ये प्याज, ये, ये कसरा नंबर सोलह सौ अड़सठ है मेरा, जो 2 बीघा पक्की के अंदर है ये प्याज। और ये साहिबान दिखा रहे हैं सत्रह सौ एक में प्याज, जो कि वो है एक बीघा, एक बीघा ज़मीन पच्चीस ईयर, वो मेरी है उस ऊपर के लास्ट कोने के अंदर जिसमें बाजरा था। बाजरा भी क्या, डूंगर का पानी आया उसमें, तो जो आधी फसल हुआ ना आधी हुए ना, मेरे खुद के अपनी बोर में पानी नहीं है। इस बैंक के दबाव में आके मैंने अब की बार सौ रुपये घंटे के हिसाब से मैंने पानी लिया है मोल, कि यार मैं प्याज बालूँ अगर तू पानी दे दो, बोले बिल्कुल तू बाले यार, तेरी हालत सुधर जाएगी, नहीं तो ऐसा ज़मीन तेरी कुड़क हो जाएगी हिसाब से, तू बाले एक खेत में प्याज। तो 2 खेतों में प्याज लगाई, इसमें लगाई, ऊपर वाले में ये दिखाई मैंने आपको, इसमें लगी, हाँ 2 बीघा पक्की में लगाई, नब्बे हज़ार का बीज आया था मेरे, साढ़े सात, सात हज़ार रुपये कुंटल के हिसाब से।
दो बीघा में लगे।
गाँव।
लेबर वगैरह का खर्चा कितना लग गया आपका अभी तक?
अभी सारा लेबर और बी, बीज और ये इनकी दवाइयाँ सारी लगेगी तो ये लाख वहीं चली जाएगी कम से कम डेढ़ से दो लाख रुपए के ऊपर। चालीस पचास हज़ार रुपये तेरी लेबर खर्चा हो गया मेरा। तीन बार तो इसकी कटाई होगी, अब इस कटाई करके इसको कहाँ ले जाऊँगा? अब ये दोबारा कटेगी तो इसका क्या हो जाएगा, ये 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 हो गया इसका, ये हो जाएगा इसका, तो कुछ नहीं बचा इसमें, क्या है अब सड़ गई है तो अंदर से गल चुकी है, अभी तो बिल्कुल ख़त्म है।
सड़ गई अंदर। तो आप देख सकते हैं जो प्याज है ये तीन बार इन प्याजों की कटाई करा चुके हैं, क्योंकि जिस तरीके से जो मौसम चल रहा है उसको देखते हुए ये प्याज है वो अंदर से सड़ जाती है ये, और सड़ने से प्याज बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, आप देख सकते हैं इस समय। और सबसे बड़ी बात है ये जो किसान है इन्होंने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से ढाई लाख रुपए का कर्जा भी ले रखा है। उस कर्जे का भी आपको नोटिस मिला है, उसमें क्या है
ये ये लिख रहा है अगर आप यहाँ कोर्ट में आके नहीं मिल, पहले तो आप मिल लो कोर्ट में, अन्यथा फिर ज़मीन कुड़की हो जाएगी, गाड़ी पे भौंकला लग के आवाज़ फिरेगी वो फलानी ज़मीन बिक रही है। अब मेरा तो बाप दादा का सबका नाम खत्म हो गया, मेरे रह क्या गया मेरा यहाँ पे, और ज़मीन बचेगी कैसे मेरे से, दूंगा कहाँ से ये कर्जा मैं? ये तीन साढ़े तीन सवा तीन लाख रुपए से ऊपर बता बता रहे हैं, वो कहाँ से दूंगा मैं? मेरे पास इतनी पैदावार।
आप देख सकते हैं ये जो मैं अभी समय जो है ये नोटिस दे रखा है इन्होंने रत्नेश कुमार मेवाल जो कि एडवोकेट है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का, इन्होंने ढाई लाख रुपए का कर्जा ले रखा है। अब इनका जो टोटल तीस नौ दो हज़ार इक्कीस तक इनका जो है राशि जो हुई है तीन लाख तेईस हज़ार दो सौ तिरसठ रुपये टोटल सेंट्रल बैंक इनसे मांगता था। इनको एक उम्मीद थी कि मैं दो बीघा ज़मीन में प्याज लगाकर और मैं किसी ना किसी तरीके से बैंक की साहूकारी रख सकूंगा, लेकिन इनके जो मंसूबे हैं उस पर प्रशासन कहीं ना कहीं असफल करता नजर आ रहा है। जिस तरीके से किसान हमको जो बता रहा है खुद की पीड़ा, और मैं दिखाना चाहूँगा अभी जो प्याज आप देख सकते हैं इस समय, ये प्याज लगातार दो बार क्षेत्र में बारिश होने से ये सड़ चुकी है, गल चुकी है अंदर से। अगर अपन किसी दुकानदार को या किसी व्यापारी को अगर ये प्याज बेचना चाहे तो वो व्यापारी इस प्याज को नहीं खरीद सकता। ये मेरे हाथ में आप देख सकते हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का जो अधिवक्ता है, वकील है, उसके द्वारा इनको ये तीन लाख तेईस हज़ार रुपये का नोटिस भेजा हुआ है। कहीं ना कहीं अब ये किसान अपना दुखड़ा कहाँ सुनाए, किस सरकार को सुनाए, किस मंत्री को सुनाए, कौन सुनेगा आखिरकार इन किसानों का दुखड़ा। और मैं दिखाना चाहूँगा जहाँ इनकी जो प्याज और भी बुरी तरीके की जो हालत है वो हालत भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। मैं इस समय किसान धान सिंह, धान सिंह जी के खेत में हूँ यहाँ पर, जहाँ भारी भरकम नुकसान हुआ है। लगभग ढाई से तीन लाख रुपए की प्याज है वो सड़ चुकी है, गल चुकी है। मैं दिखाना चाहूँगा ये प्याज आप देख सकते हैं जो बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, जहां अभी काफ़ी संख्या में इस तरीके की काफ़ी प्याजें हैं जो पूर्ण रूप से निकाली भी नहीं गई और ये बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। आप देख सकते हैं बरसात की वजह से, बारिश की वजह से जो ख़राब हुई है। आखिरकार किसान जो अपना दुखड़ा है वो किसको सुनाए। ये देख पूर्ण रूप से किस तरीके से जो प्याज खराब हो चुकी है। और मैं आखिरकार प्रशासन इस किसान की कब सुध लेगा। जिस तरीके से अलवर जिले में लाल सोने के नाम से ये प्याज जानी जाती थी, पहले ही किसान जो कि जलेबी रोग के कारण प्याज पूरे ज़िले में ख़राब हो चुकी थी, लेकिन एक ऐसा खेत बचा था दान सिंह जी का, उसमें काफ़ी प्याज थी, लगभग तीन से साढ़े तीन लाख रुपए की प्याज ये बता रहे हैं। इनको एक उम्मीद थी कि मैं ये प्याज बेचकर और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का कर्जा जो ढाई लाख रुपए सवा तीन लाख हो चुका है उसका, वो मैं चुका दूंगा इन प्याज को बेचकर। लेकिन आखिरकार इनके जो मंसूबे थे, इनकी जो सोच थी, उस पर भी पानी फिरता नजर आ रहा है। वो न, पानी इसलिए फिर रहा है कि प्रशासन यहाँ रास्ता दान सिंह जी का नहीं खुलवा पाया है, इस कारण ये फेल होते नजर आ रहे हैं। प्रशासन यहाँ काफ़ी बड़ी लापरवाही है। आखिरकार इस तरीके के जो किसान हैं ये अपनी बात किसको सुनाए, आखिरकार किसको सुनाए ये अपना दुखड़ा। मैं इस समय जो आप देख सकते हैं काफ़ी प्याज है जो ख़राब हो चुकी है और ये प्याज अब दो रुपये किलो लेने में भी कोई भी व्यापारी इसको तैयार नहीं है। अब ये अपना कर्जा है वो बैंक को किस तरीके से चुकाएंगे और प्रशासन रास्ता कब खुलवाएगा, ये देखने की बात है। कैमरामैन हीरालाल के साथ मैं बिंटू कुमार, देखते रहिए bintu ki nazar.